हेलो माय फ्रेंड्स, आप सभी का अपने चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो का टॉपिक हम सभी gardeners के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है। मैं आज आपको एक ऐसे प्रोडक्ट से मिलाऊंगी जो आपकी बहुत ज़्यादा ही जो गार्डनिंग को लेकर जो प्रॉब्लम होती है ना, उसको सॉल्व कर दो, कर देगा। तो आज हम बात करेंगे अपने जो है VK rain irrigation system के बारे में। हम सभी gardeners को पानी की टेंशन इतनी ज़्यादा होती है कि हम अपने प्लांट्स में पानी कैसे दें, कैसे उनको ऐसा पानी दें कि जैसे वो हैप्पी हो सके, बहुत ज़्यादा हमको टाइम टेकिंग ना हो, कुछ भी हमको करना ना पड़े और पानी भी मिल जाए, हमारे प्लांट भी हेल्दी रहें और उनको कोई भी डैमेज ना हो। और ये सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम तब आती है जब ये आ, हमारा समर का मौसम होता है, तब हमको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाती है कि हम अपने प्लांट को सुबह में भी पानी देते हैं और वो शाम तक आते आते हमारे प्लांट एकदम डैमेज से लगने लगते हैं, वो हीट को बर्दाश्त नहीं कर पाते हैं। तो ऐसा क्या चीज़ हम यूज़ कर लें जिसकी वजह से हमारे प्लांट एकदम हैप्पी हो जाएं, उनको रेन वाली फीलिंग मिलने लगे। तो आज इसी सारे जो प्रॉब्लम्स हैं उनका सलूशन मुझे मिल गया है, वो है rain irrigation systems के द्वारा हम अपने प्लांट को हैप्पी कर सकते हैं। बहुत ईजिली आपको अवेलेबल हो जाएगा। और एक ये जो वीडियो है ये एक रिव्यू वीडियो है, प्रोडक्ट रिव्यू वीडियो है जो मैं आपके साथ में शेयर कर रही हूँ। तो चलिए अब हम देखते हैं उसको हम कैसे क्या करते हैं और वो क्या प्रोडक्ट है, कैसे काम करता है, सारा कुछ हम इस वीडियो में देखेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, ये रहा वो rain irrigation system जिसके द्वारा हम अपने गार्डन को बहुत ही ज़्यादा हैप्पी कर सकते हैं, बहुत उनको पूरा रेन वाली फीलिंग दे सकते हैं जो रेनी सीज़न में उनको मिलता है वो हम उनको प्रोवाइड करा सकते हैं समर में भी। तो ये रिव्यू प्रोडक्ट मेरे पास फ्रेंड्स समर में ही आ गया था और बिल्कुल अरुण भाई ने मुझे ये भेजा था और रिव्यू के लिए, पर ये मुझे बहुत ही अच्छा लगा था, तभी मैंने भी उनको ये कहा कि मैं चलिए मैं इसके लिए रिव्यू करूँगी, क्योंकि मुझे भी बहुत ही, मैंने जो इसके ऊपर सर्च किया वो काफ़ी अच्छा लगा था, तभी मैंने इसके लिए हाँ करी थी। तो फ्रेंड्स ये समर के लिए बहुत ही अच्छा है, पर ये मेरे पास देर से पहुंचा, उसका कारण भी है लॉकडाउन और कुछ कस्टम की वजह से, क्योंकि बहुत बड़ा पैक था, कस्टम में इनको रोक लिया गया था। और उसके बाद में मैं इस तरीके से ओपन करके आपको दिखा रही हूँ, क्योंकि ओपन करके ही मुझे मिला। तो देखिए कुछ इस तरीके से ये पाइप हो तो आपको पिक्चराइजेशन भी मैंने दिखाई है ये कैसे काम करता है। तो देखिए फ्रेंड्स, इसके साथ में देखिए यही होती है रेन पाइप, मेन पाइप आपकी यही होती है और ये अनब्रेकेबल है, कभी भी किसी भी चीज़ से टूटती नहीं है। जैसे हम जो नॉर्मल अपने घरों में अगर पानी से जो पानी की पाइप आती है उससे पानी देते हैं ना, तो अगर आप वो धूप में छोड़ देते हैं तो वो डैमेज हो जाती है, पर इसके साथ ऐसा नहीं है। एज इट आप इसको ऐसे ही पड़ा रहने दें, ना ही ये धूप से ख़राब होने वाला है और ना ही ये आ, पानी की वजह से ख़राब होने वाला है। या फिर जब विंटर में आपके कोहरे पड़ते हैं ना, तब भी आपने देखा होगा आपकी पाइपें चिटक सी जाती हैं, जो हम नॉर्मल पानी देने के लिए पाइप यूज़ करते हैं। तो बहुत अच्छा सोल्यूशन आपका ये है। ये अगर आप अपने गार्डन में लगा लेते हैं ना तो आपके गार्डन में तो ये सालों साल रहने वाले हैं। तो ये इसके साथ में कुछ अप्लाइंसेज मिलती हैं जिसकी वजह से ये पूरा सेटअप लगता है। तो ये लगा के मैं आपको आफ्टर रेन दिखाने वाली हूँ, क्योंकि अभी इसको उतना कोई काम नहीं है इसका। रेनी सीज़न के बाद में इसका ज़्यादा काम होता है और सबसे ज़्यादा इसका काम होता है समर में, क्योंकि समर में इतना ज़्यादा हीट होता है, चारों तरफ ह्यूमिडिटी का नामो निशान नहीं होता है। और अगर आपने इसको एक बार लगा लिया तो इसकी जो स्प्रिंकल्स के जैसे आपने देखा है पिक्चराइजेशन में, बिल्कुल देखिए यहाँ पर भी पिक्चराइजेशन है, इस तरीके से छोटी-छोटी बूंदें लगातार गिरती रहती हैं, जैसे कि रेन की बूंदें फुहार के रूप में गिरती हैं। तो ये ह्यूमिडिटी को बनाए रखती हैं, आपका कोई भी प्लांट मरता नहीं है। वैसे ये मेन तो हमारे किसानों के लिए है, और अगर आपके पास फील्ड वाला गार्डन है तब तो बहुत ही अच्छा है, पर ये आप अपने टेरेस पर भी लगा सकते हैं। तो आपको पता ही है मेरे पास भी terrace गार्डन है, तो मैं वहीं पे इनको अरेंज करने वाली हूँ। बिल्कुल बहुत ईजी है इनको लगाना भी। ये मेन पाइप के साथ में आपका जुड़ता है, उसके साथ में ये होल्डर्स हम लगा देते हैं और उसी होल्डर के साथ में ये पाइप लग जाती है। और जहाँ पे आपको रेन का फवार चाहिए वहाँ वहाँ आप इनको बिछा दें और वो पानी आपको देने लगेगा। तो बहुत ईज़िली ये काम कर जाता है और मुझे इसका बहुत ज़्यादा ही इंतज़ार था। मैंने ड्रिप irrigation system अपने ऊपर वाले टेरेस पे लगाया है, पर मुझे वो उतना अच्छा नहीं लगा, पर ये मुझे बहुत ही अच्छा लग रहा है और इसका रिज़ल्ट भी मैं आपको दिखाऊंगी। जब मैं इसको लगा लूँगी तब भी मैं एक आपके साथ में वीडियो शूट करूँगी। तो देखिए इसमें भी देखिए इन्होंने खेत में इस तरीके से पाइपें डाली हुई हैं, जिसकी वजह से ये इस तरीके से फव्वारे के रूप में पानी देते रहते हैं और आपके प्लांट जो है गर्मी से बिल्कुल भी नहीं मरते। तो अब ये बात तो हमारे समर की हो गई कि ये समर में बहुत अच्छे हैं, पर विंटर में भी ये बहुत ही अच्छे हैं। वो पूछिए क्यों? क्योंकि विंटर में हमारे पौधों पे ब्लैक माइट्स का अटैक हो जाता है, जो कि सर्दी की और कोहरे की वजह से हो जाते हैं। और इस तरीके से अगर फव्वारे से उन पे पानी पड़ते रहते हैं ना, तो जो फव्वारे से जब पानी उनके कीटों के पंख पे पड़ते हैं तो वो गीले हो जाते हैं और वो उड़ नहीं पाते हैं, अपना प्रजनन कर नहीं पाते हैं, जिससे कि वो बढ़ नहीं पाते हैं और वो ख़त्म हो जाते हैं। तो आपके प्लांट्स की लीफ को भी वो डैमेज नहीं करते, आपका प्लांट भी डैमेज नहीं होता है और आपका प्लांट ठंड में भी कोहरे से भी बच जाता है, क्योंकि कोहरे की बूंदें भी आपके प्लांट की लीफ को ख़राब करती हैं और रेन वाटर जैसे ही उनके ऊपर फवारे की पड़ती है वो हैप्पी हो जाते हैं। तो ये प्रोडक्ट तो मैं फ्रेंड्स ज़रूर कहूँगी कि अगर आपके पास में थोड़े प्लांट्स ज़्यादा हैं और आप उनको पानी देने में थोड़ा हिचकिचा रहे हैं, बार-बार पानी देने का आपके पास टाइम नहीं है, तो आप इस तरीके से rain irrigation system लगा सकते हैं और बहुत ईजिली आपको मिल जाएगा। मैं सारा कुछ इनका नंबर जो है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देने वाली हूँ। और अगर आप इसका कुछ रिव्यू देखना चाहते हैं, आप अमेज़ोन पे भी देख सकते हैं, उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रही हूँ, आप बिल्कुल देख सकते हैं। और ये यूवी कोटेड है, मतलब सन से जैसा मैंने बताया ही ना कि ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता है। और VK नंबर वन कंपनी है ये, हमारे जो खेतों के लिए काम करने के लिए जो बनाते हैं ना, उनके लिए नंबर वन कंपनी है। तो एक बार आप इनका प्रोडक्ट रिव्यू जो मैं कर रही हूँ इसको तो आपने देख ही लिया है, और अगर आप चाहते हैं तो इसको बिल्कुल मंगा सकते हैं, बहुत ज़्यादा कॉस्ट भी नहीं है। तो चलिए फ्रेंड्स, आशा करती हूँ कि आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा और आपके लिए एक नया प्रोडक्ट होगा गार्डनिंग को लेकर। तो बिल्कुल मैं इसको लगा लेने के बाद आपके साथ में एक वीडियो ज़रूर शेयर करूँगी। तो चलिए फ्रेंड्स, इसी वीडियो के साथ में मैं आप सबसे ले रही हूँ विदा। नेक्स्ट टॉपिक पे फिर मिलूंगी। Okay my friends, bye bye, happy gardening and be safe.